तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप लोग का हमारे चैनल Mahatam Business idea पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि इलेक्ट्रिक का होलसेल में बिजनेस आप कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों इलेक्ट्रिक शॉप के बारे में दोस्तों नहीं बात करेंगे, इलेक्ट्रिक का होलसेल सप्लाई आप कैसे दे सकते हैं और कहां से माल उठाएंगे दोस्तों और कितने का आपको माल पड़ जाता है, कौन कौन सा पहले सामान रखना चाहिए, ठीक है दोस्तों, कैसे क्वान्टिटी में लेंगे तो आपको रेट से सामान पड़ जाएगा दोस्तों। टोटल इसी के बारे में दोस्तों आज बात करेंगे दोस्तों कि आप कैसे आप इलेक्ट्रिक का होलसेलिंग स्टार्ट कर सकते हैं दोस्तों और हर दुकानों पर सामान दे करके अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं दोस्तों, ठीक है। पूरा टोटल इसी के बारे में बात करेंगे दोस्तों, तो वीडियो में पूरा बने रहिए दोस्तों, वीडियो पूरा अंत तक देखिए, पूरा आपको समझ में आ जाएगा। मैं भी होलसेलिंग में ही काम करता हूं दोस्तों, ठीक है। होलसेल में ही हमारा भी काम होता है, जितना भी इलेक्ट्रिक दुकान है उन पर हमारा सप्लाई देने का काम है दोस्तों, ठीक है। आप घर से स्टार्ट कर सकते हैं दोस्तों या आपको इलेक्ट्रिक शॉप की ज़रूरत है, कैसे स्टार्ट करेंगे टोटल दोस्तों विधिवत से समझते हैं दोस्तों। तो ये स्टार्ट करते हैं और जानते हैं दोस्तों, ठीक है। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो एक बार हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें दोस्तों।
सबसे पहले समझते हैं कि जो अगर आपके पास इलेक्ट्रिक शॉप है दोस्तों तो और भी अच्छा है, जो अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आप घर से भी स्टार्ट कर सकते हैं दोस्तों इस बिजनेस को, ठीक है, क्योंकि आपको सप्लाई ही देना है पूरे मार्केट में घूम घूम करके, ठीक है।
आइए स्टार्ट।
तो इससे पहले दोस्तों बात करें कि लागत कितना आता है, उससे पहले समझ लेते हैं दोस्तों कि आपको किसी भी प्रोडक्ट का दोस्तों रेट कैसे मिलता है, ठीक है। देखिए दोस्तों रेट के लिए दोस्तों आपको क्वांटिटी पे निर्भर करता है कि आप कितना सामान लेते हैं, फैक्ट्री से लेते हैं या मार्केट से लेते हैं दोस्तों, ठीक है। जो अगर आप फैक्ट्री से भी लेते हैं जैसे सामान दोस्तों या फिर मार्केट से भी लेते हैं, कहीं से भी लेते हैं, वो सबसे ज़्यादा निर्भर करता है कि आप कितना क्वांटिटी उठाते हैं दोस्तों। तो पहले जब स्टार्ट करें दोस्तों तो ये ध्यान रखें कि दो से तीन ही सामान उठाएं और क्वांटिटी में उठाएं, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी में उठाएं कि आपको रेट मिल पाए और आप दुकानों पे उसको अच्छे रेटों पे सप्लाई दे करके अच्छा पैसा कमा ले दोस्तों, ठीक है। अब बात करेंगे दोस्तों कि कितना पैसा लगेगा इसमें दोस्तों, ठीक है, कितने पैसे से आप मिनिमम स्टार्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो देखिए दोस्तों पूंजी तो आप जितना मर्जी उतना लगा सकते हैं, लेकिन मिनिमम से मिनिमम दोस्तों एक लाख रुपए होना ही चाहिए, ठीक है। एक लाख से ऊपर जब आप पूंजी लेकर के चलेंगे, एक से दो लाख रुपए, तब आप मतलब चार से पाँच प्रोडक्ट इसमें आप खरीद सकते हैं होलसेल में दोस्तों, ठीक है। जैसे इसमें आपको खरीदना कौन कौन सा प्रोडक्ट है दोस्तों, जो ज़्यादातर इलेक्ट्रिक का जो रनिंग पार्ट्स है दोस्तों, जो बहुत ज़्यादा बिकता है, प्लग हो गया, होल्डर हो गया, टेप हो गया, तार हो गया, इस तरह का जितना आइटम है दोस्तों, पहले इसमें तीन से चार ही प्रोडक्ट उठाना है। प्लग उठाइए तो प्लग, होल्डर, टेप उठाइए, या फिर आप जैसे तार उठा रहे हैं तो तार का ही वैरायटी उठाइए कि ज़्यादा क्वांटिटी में जैसे जो अगर आप ले रहे हैं तो आपको बहुत ही अच्छा रेट मिलेगा दोस्तों, ठीक है। आप उसको लाएंगे होलसेल में। और दोस्तों ये भी ध्यान रखिए जो अगर आपके पास ट्रांसपोर्टिंग का सुविधा जो अगर अच्छा नहीं है दोस्तों तो खर्च ज़्यादा भी लगाना पड़ सकता है दोस्तों, क्योंकि आपके पास तुरंत माल पहुंच नहीं पाएगा, टाइम लगता है, ठीक है दोस्तों। तो उसमें आपको क्वांटिटी मंगा के रखना पड़ेगा, तभी आप पूरा मार्केट में दोस्तों एकदम डिस्टेंस बना के रख पाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो इस हिसाब से दोस्तों आपको माल मंगाना है दोस्तों। और पहले कोशिश करें कि दो ही से तीन ही प्रोडक्ट उठाएं दोस्तों और ज़्यादा क्वांटिटी में उठाएं, ठीक है। क्वांटिटी में उठाएंगे तो आपको रेट अच्छा मिलेगा, ठीक है, और आप उसको मार्केट में ले जाके बहुत ही अच्छे रेटों पे सेल कर पाएंगे दोस्तों, ठीक है।
बहुत लोग क्या करते हैं दोस्तों कि एक ही बार ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट उठा लेते हैं और उनको रेट नहीं मिल पाता है क्योंकि वो क्वांटिटी नहीं उठा पाते हैं, तो होलसेल में कहाँ से दे पाएंगे दोस्तों। तो इस बात का भी तो कि सामान कहाँ से लें दोस्तों, फैक्ट्री से लें कि दिल्ली होलसेल मार्केट से लें दोस्तों, ठीक है।
करेंगे तो ध्यान रखना है दोस्तों।
तो इसके लिए दोस्तों आपके ऊपर निर्भर करता है आप कितना पैसा लगा रहे हैं। अभी पहले तो आप ज़्यादा फैक्ट्री में नहीं जाकर संपर्क कर पाएंगे दोस्तों, तो कोशिश करें कि मार्केट से ही अच्छे रेट पर माल उठा लें, ज़्यादा क्वान्टिटी मिलेंगे तो आपको मार्केट से भी बहुत अच्छा रेट मिल पाएगा दोस्तों, ठीक है। और उसको ले आकर के आप बहुत ही अच्छे रेट पर सेल कर पाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो ज़्यादातर कोशिश करें कि चार से पाँच ही प्रोडक्ट पहले उठाएं दोस्तों, जो टॉप सेलिंग प्रोडक्ट है, ठीक है, और उसको उठा करके अपना business स्टार्ट करें दोस्तों, ठीक है, इस तरह से। और दोस्तों जितना भी आपको हेल्प हो सकता है दोस्तों हम हेल्प करेंगे इसमें, आप कमेंट करके बताइएगा, हमारा नंबर भी ले सकते हैं और हम आपका हेल्प भी कर देंगे जिस तरह से आपको हेल्प करना होगा दोस्तों, ठीक है। तो इसी तरह का वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे।